Hello everyone, welcome back to our channel. I hope you are doing good. So, आज की जो वीडियो है, वो है MCQs on Culture and Heritage of India for JKSSB Panjai Secretary VLW Exam. अगर आप इस एक्जाम के प्रपरेशन कर रहे हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा. और में प्लेइलिस्ट का लिंक जो है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी. So, if you are new to our channel, then do subscribe to our channel. वीडियो अच्छी लगी, तो लाइक जरूर कीजिगा and share कीजिगा अपने friends के साथ. So, start करते हैं. First question is, the Flamingo Festival is celebrated in which state of India? So, India में एक ऐसी state है, जहाँ पे Flamingo Festival celebrate किया जाता है. So, यहाँ पे पुछाएं कि कौँसी state में किया जाता है? तो A है आंदरप्रदेश, B है करनाटका, C है केरला और D है बिहार. So, the right answer is option number A, आंदरप्रदेश. ठीक है, आंदरप्रदेश में जो पुलिकत लेक है ना, पुलिकत लेक के पास जो है, यहाँ पे एक bird century आती है, जहाँ पे Flamingo Festival जो है, यह celebrate किया जाता है. और यहाँ पे बोला जाता है कि approximately around 15,000 Flamingos जो होते हैं, हर साल जो है, रिपोर्ट किया जाते हैं यहाँ ठीक है, इस festival के दोरान, मतब उस time period में, जो है 15,000 approximately जो Flamingos होते हैं, वो वहाँ पे आते हैं, उस लेक के पास, इसलिए उस दिन को Flamingo, मतब उन देज को Flamingo Festival जो है, आंत्रप्रदेश में celebrate किया जाता है, so option number A, जो है, वो right answer है, question number first का, second question, how come Mela is organized in India, तो कुम Mela जो है, वो कब और कितने देर बाद organized किया जाता है, इंडिया में, यह question है, ठीक है, so option number A is every four years at three locations, B is every 12 years in four locations, C every three years in four locations, and D every four years at four locations, तो right answer हमारा है, option number B, ठीक है, हर 12 साल में, चार जगा पे, जो है, कुम Mela organized किया जाता है, आप अपना अपना जो है, answer comment section में जरूर mention कीजिए, और end में, जो है, score भी बताइएगा, कि out of total questions, आपने कितने correct answer, जो है, वो mark किया, so इसका right answer, जो है, वो है, every 12 years at four locations, वो four locations हमारी क्या है, प्रियाग राज, ठीक है, प्रियाग, then हरिद्वार, प्रियाग, हरिद्वार, उजेन, ठीक है, उजेन, and नासिक, ये जो है, four locations है, जहां पे हर 12 साल बाद, जो है, कुम Mela organize किया जाता है, प्रियाग राज में, यूपी में, ठीक है, यूपी में आता है, ये, वो हरिद्वार, इन उथ्रकंट, ठीक है, उजेन, इन, मद्यप्रदेश, and नासिक, इन, महराश्टरा, तो ये चार जगाएं, जो है, चार states जो है, इनकी ये चार locations पे, जो है, हर 12 साल में, कुम मेला और डाइस किया जाता है, सो, सेकींड का राइट आंसर है, option number B, ठीक है, थर्ड क्वेशन, फेमिस खजुराहू ग्रूप ऑफ मॉनुमेंट्स, इस इन विच स्टेट, तो जो खजुराहू ग्रूप ऑफ मॉनुमेंट्स है, ठीक है, यह कौन सी स्टेट में है, यह पूछा है, तो option number A है, राजिस्थान, B है, महराष्टरा, C है, उत्रप्रदेश, D है, मध्यप्रदेश, तो third का राइट आंसर है, option number D, ठीक है, मध्यप्रदेश में जो है, यह क्या है, खजुराहू ग्रूप ऑफ मॉनुमेंट्स, basically Hindu, Hindu and Jain temples है, ठीक है, Jain और Hindu temples का, यह जो है, ग्रूप ऑफ मॉनुमेंट्स है, ठीक है, और यह कहां पे है, मध्यप्रदेश में है, और यह जो खजुराहू मॉनुमेंट्स है, यह 950 से 1050 AD के बीच में यह बनाई गी थी, बाइ चंडेला डाइनेस्टी, ठीक है, बाइ चंडेला डाइनेस्टी जो है, यह डूप ऑफ मॉनुमेंट्स जो है, बनाई गे थे, जो कि Hindu और Jain temples का ग्रूप है, ठीक है, तो यह कहाँ पर है हमारी मध्यप्रदेश में, तो option number D, जो है third का right answer है, fourth question, what is Arab skew, तो Arab skew क्या है, option number A, a form of music, B, a form of sculpture decoration, C, a form of artistic decoration, और D, a form of folk dance, तो इसका right answer है, option number C, ठीक है, Arab skew क्या है, यह एक तरह की decorations है, जहाँ पे न, leaves वगारा, ठीक है, leaves, tendrils, और मतलब ऐसे design, जो है, surface decoration की जाती है, basically, यह सबसे पहले, 13th century में, जो है, यह use किये गे थे, देली में, जित्ते भी monument से, आल्मोस्ट जो है, Arab skew decoration से ही, बनाए गए है, ठीक है, इसी की मतलब से, best examples, Arab skew decoration है, ठीक है, ताज महल हो गया, अकबर टॉंब हो गया, ठीक है, अकबर टॉंब, जित्ती भी, अगर आप मुगल मॉनुमेंट्स देखोगे, basically, मुगल मॉनुमेंट्स सब जो है, वो Arab skew decoration से ही, ज्यादा बनाएगी है, यही decoration जो है, आपने ताज महल की देखी होगी, तो वो सब जो है, उसको Arab skew बोला जाता है, और यह इंडिया में जो है, यह काफी सारी जगाओं पे जो है, देखा जाता है, ठीक है, इसलिए इसका राइट आंसर के है, option number C, a form of artistic decoration, 5th question, what was the commonly used architectural raw material during Akbar's time, तो अकबर के दोरान जो है, आर्किटेक्ट्र रौ मेटेरियल कौन सा यूज किया जाता था, बहुत जादा, ठीक है, तो A है मार्बल, B है ब्रिक, C है लाइम स्टोन, D है रेड स्टोन, तो इसका राइट आंसर है, option number D, ठीक है, रेड स्टोन वोस कॉमनली यूज द्यूरिंग अकबर स्टाइम, ठीक है, उस टाइम पे जितने भी मॉनुमेंट्स बनती थी, या कुछ भी बनते थे, उनमें बेसिकली रेड स्टोन ही लगाया जाता था, ठीक है, so फिफ्ट का राइट आंसर, option number D, 6th question, मान्द is a folk music art of which state, तो जो मैंनी आज शितने भी questions लाएं हैं, ये हमने पहले जितने भी culture and heritage पर वीडियो लाएं हैं, तो उनमें ये questions हमने cover नहीं किये थे, तो इसलिए आज मैंने उनसे हटके different questions लाएं हैं, तो आप ये मैं समझेगा कि ये मुश्किल है, इससे आपको इल्टा knowledge ही मिल रही है, आपको जो extra चीज़े हैं वो भी cover हो जाएंगी आज की वीडियो से, ठीक है, तो बाकी जो मैंने cultural and heritage की वीडियो हमारे चानल पर हैं, मैंने उनका link description box में दे दूँगी, आप वो भी check out कर लीजेगा, तो मांग जो है, ये fork music art है, ये कौन सी state की है, तो A है हर्याना, B राजस्थान, C पंजाग, D गुजराद, तो इसका right answer है, option number B, राजस्थान, ठीक है, राजस्थान में जो है, जितने भी, राजपूत रूलर्स होते थे, राजपूत रूलर्स के, उनकी जो रॉयल कोर्ट होते थे, वहाँ पे जो है, ये मांद music fork art, जो है, ये यूज़ कहा जाता था, ठीक है, वहाँ पे जो भी music होता था, या fork dance होते थे, fork art, art, बेसिकली ये बोला जाता है, तो उसको मांद कहते है थे, ठीक है, कहाँ पे राजपूत रूलर्स के टाइम, ठीक है, तो ये इसका 6 का right answer है, option number B, राजिस्थान, 7th question, गोटा पट्टी is a type of Indian embroidery, that originated from, तो गोटा पट्टी, सबको पता होगा, कि ये एक Indian embroidery है, ठीक है, तो यहाँ में पूछाएं कि, ये कहां से कौन सी state से जो है, originate हुई है, तो A है मध्यप्रदेश, B उत्तरप्रदेश, C गुजराथ, D राजिस्थान, तो इसका right answer भी हमारा, राजिस्थान है, ठीक है, तो उसमें जो है, गोटा पटी का use किया जाता था, ठीक है, ये basically क्या symbolize करता है, गोटा पटी symbolizes, royal form of lifestyle, तो इसलिए राजिस्थान में, basically ये जो है, ये tradition जो है, start किया गया था, ठीक है, सेवन्थ का right answer, option number D, 8th question, Allura an archaeological site, was built by rulers of which dynasty, तो अलोरा जो है, ठीक है, Allura caves आपको पता होगा, तो ये जो है, archaeological sites है, ये कौन सी dynasty के rulers ने बनाई है, तो Allura caves कहाँ पे हैं, ये सब को पता होना चाहिए, औरंगाबाद, ठीक है, महराष्टरा में, Allura caves है, ठीक है, महराष्टरा में, अरंगाबाद, महराष्टरा में, Allura caves बनवाए थे, ठीक है, और अभी जो है, UNESCO, UNESCO World Heritage Site में, जो है, Allura caves को भी, इंकलिवड किया गया है, ठीक है, ये important आता है, कि UNESCO World Heritage Site में, जो है, Allura caves को इंकलिवड किया गया है, जो कि, अरंगाबाद, महराष्टरा में हैं, और ये किनों ने बनवाए थे, राष्टर कुटाज ने, ठीक है, एट्थ का राइट आंसर, option number B, 9th question, Which Indian Academy is promoting, dance, drama and music, तो कौन सी Indian Academy, जो है, वो promote करती है, ये तीनों चीज़ें, dance भी, drama भी, और music भी, तो A है, साहित्य Academy, B है, ललित कला Academy, C है, National School of Drama, D है, संगीत Academy, तो इसका, right answer, option number D, ठीक है, संगीत Academy, जो है, ये promote करती है, हमारी dance, drama और music को, तो 9th का, D right answer है, 10th question, Where is Pushkar Fairhead, तो जो हमारा, Pushkar Mela लगता है, ये इन 4 options में से, कौन सी जगा लगता है, तो A है, Udhepur, B है, Jaisalmer, C है, Jodhpur, D है, Ajmer, तो इसका, right answer, option number D, ठीक है, Ajmer में, जो है, Pushkar Mela, जो है, वो लगता है, 10th का, D answer है, I hope, maximum का, 10 में से, 8 score, तो अभी तक, रहा ही होगा, ठीक है, तो अपना, total score, जो है, वो मुझे, comment section में, सब जरूर बताएगा, 11th question है, In which of the following styles of dance, the story theme is always taken from, Mahabharat and Ramayana, तो ऐसी, कौन सी style है, dancing की, जहां पे story, जो है, theme, जो है, dance की, वो हमेशा, Mahabharat और Ramayana से, जो है, इसमें हमेशा, जो dance की theme होती है, वो या तो महabharat से ली जाती है, या Ramayana से ली जाती है, तो 11th का रहा है, रहा है टांसर, option number A, बरतनाटियम, 12th question, The famous traditional dance, रोफ, associated, is associated with, which of the following, तो रोफ, डांस, जो है, ये, इन में से, के में सब को पता होना चाहिए, कश्मीरी वोमें, basically, जो कश्मीरी वोमें होती है, ठीक है, कश्मीर में ही, ये perform किया जाता है, by कश्मीरी वोमें, ठीक है, वो इसको, जो है, इस dance form को, चकरी dance form भी कहते है, ठीक है, जहां पे वो group बना के, जो है, एक performance देती है, और ये कहां पे famous है, हमारे जम कश्मीर में, तो 12th का right answer है, option number C, 13th question, तो राजिस्थान में, हर साल एक festival होता है, जिसको desert festival कहते हैं, तो ये, इन में से, कौन सी जगा पे होता है, A है, बिकानेर, B है जोदपूर, C है बारमेर, D है, जेसलमेर, तो 13th का right answer है, option number D, जेसलमेर, ठीक है, जेसलमेर में जो है, desert festival मनाया जाता है, जहां पे जो भी local folk art होती है, ना, local folk art culture जो है, वो वहाँ पे दिखाया जाता है, ठीक है, camel races होती है, इस दोरान, ठीक है, aerobatics वगारा, मतब ये festival पूरा, जो है, मनाया जाता है, हर साल कहां पे, जेसलमेर में ठीक है, 13th का right answer है, option number D, 14th question, which of the following manuscript, is included in UNESCO's memory, of world register, तो UNESCO's memory, of world register में, इन 4 options, इन में से, एक manuscript, जो है, वो include की गई है, तो वो कौन सी है, A है, रिगवेदा, B है, रमायना, C है, महाबारत, और D है, none of the above, तो 14th का right answer है, option number A, रिगवेदा, ठीक है, रिगवेदा जो है, इसको UNESCO's memory, of world register में, include किया गया है, ये important भी है, आप हमेशा यादर की गया question, ठीक है, अब मुझे आपने, इस बार comment section में, ये बताना है, कि जो हमारा, सत्यमेव जयते है, ठीक है, सत्यमेव जयते, ये हमारी, कौन से वेदा में से, लिया गया है, ठीक है, तो ये आप मुझे comment करके, बताएंगे, मैंने काफी सारी वीडियो में, ये वाला question, जो है, कवर किया है, तो अगर आप हमारी चानल से, शुरू से जुड़े हैं, तो आपको ज़रूर इसका answer पता होगा, तो सत्यमेव जयते, जो है, ये कौन से वेदा से लिया गया है, तो फोर्टीन्थ का राइट आंसर था हमारा रिग वेदा, ठीक है, so option number A is the right answer, 15th question, where was the first मदर्सा set up by the Britishers in India, तो इंडिया में, Britishers ने पहला जो मदर्सा था, वो कौन सी जगा पे बनवाया था, तो A है कलकटा, B है मदरास, C है बॉंबे, इंडिया में बनाया गया था, तो फोर्टीन्थ का राइट आंसर, option number A, 16th question, कथक is the principal classical dance of, कथक जो है, वो कौन सी, इंडिया की कौन सी पार्ट का, जो है, प्रिंसिपल क्लासिकल डांस फॉर्म है, तो A है southern इंडिया, B है northern इंडिया, C है eastern इंडिया और D है western इंडिया, तो इसका राइट आंसर है, option number B, ठीक है northern इंडिया में, mostly उत्रप्रदेश, राजिस्थान, ठीक है, राजिस्थान, उत्रप्रदेश, मध्यप्रदेश, इन states में, जो है कथक जो है dance form, वो उसको principal dance form की तरह देखा जाता है, और यह famous है, कहाँ पे हमारी northern इंडिया में, ठीक है north इंडिया की जो states है, यूपी, राजिस्थान, मध्यप्रदेश, दिल्ली, इन जगाओं पे कथक को देखा जाता है, ठीक है, so 16th का राइट आंसर है option number B, 17th question, मुगल पेंटिंग्स फ्लोरिश दियूरिंग दे रीन ओफ, जो मुगल पेंटिंग्स थी, वो किस राजा के दोरान जो है, फ्लोरिश की थी इंडिया में, तो A है शाह जहान, B है अकबर, C है और अंग्जेब, UD है जहांगीर, तो 17th का राइट आंसर है option number D, जहांगीर के time period में, मुगल पेंटिंग्स को, बहुत जादा तवज्ज़ दिया गया था, ठीक है, 17th का राइट आंसर है option number D, 18th question, Who composed the famous song, सारे जहां से अच्छा, तो जो सारे जहां से अच्छा song है, वो किसने compose किया था, तो A है जैदेव, B है मुहमद इकबाल, C है बंकिन चत, चंद्र ओडी है, राबिंद्र नाथ टेगोर, तो जो सारे जहां से अच्छा है न, ये सबसे पहले जो है, कौन सी language में लिखा गया था, उर्दू language में लिखा गया था, और ये किसके द्वारा लिखा गया था, तो option number B जो है, वो right answer है, मुहमद इकबाल ने जो है, उर्दू language में, सारे जहां से अच्छा जो है, वो compose किया था, अब एक question है, कि जो हमारा जन गन मन है, ठीक है, जन गन मन जो है, वो किसके द्वारा लिखा गया है, ठीक है, तो जन गन मन किसने लिखा है, ये आप मुझे comment में जरूर बताईएगा, तो हमारे 18th question का right answer है, option number B, मुहमद इकबाल, 19th question, तो कौन से हिंदू गज़ के जो है, आउनर में, रत यात्रा जो है, वो पूरी में celebrate की जाती है, तो A है राम, B है जगनाथ, C है शिवा, और D है विष्णू, तो 19th का right answer है, option number B, ये सबको पता होना चाहिए, अभी recently ये यात्रा फिर से हुई थी, तो जगनाथ जो है, उनके लिए जो है, ये रत यात्रा जो है, पूरी में, ठीक है, so option number B, जो है 19th का right answer है, 20th question, the elephant caves are dedicated to which deity, ठीक है, तो कौन से बगवान को जो है, elephant caves जो है, वो dedicate किये गए हैं, तो A है शिव, B है महावीर, C है विष्णू, उडी है बुद्दा, तो इसका right answer है, हमारा option number A, ठीक है, शिव जो है, उनके लिए, elephant caves जो है, basically dedicated किये गए हैं, और ये जो elephant caves हैं, इनको UNESCO World Heritage Site में भी include किया गया है, ठीक है, UNESCO World Heritage Site में, elephant caves को भी include किया गया है, मैंने अभी पहले आपको बताया था, कि Elora Caves जो है, उनको भी include किया गया है, UNESCO World Heritage Site में, ठीक है, और ये जो है, ये कहाँ पर located है, elephant caves, these are located in near Bombay, ठीक है, ये एक island पर located है, जिसको city of caves बोलते हैं, ठीक है, city of caves island है, in near Bombay, वहाँ पर जो है, ये located है, ठीक है, और ये किनों ने बनवाए थे, जो elephant caves है, ये हमारे बनवाए थे, राष्ट्र कुटाज ने, ठीक है, राष्ट्र कुटाज ने, जो है, elephant caves जो है, वो बनवाए थे, तो I hope आपको ये समझ आया होगा, राष्ट्र कुटाज मैंने आपको पहले बताया, allura caves भी बनवाए थे, ठीक है, so यहाँ पर right answer 20th का, जो है, वो है, option number A, share, so thank you so much for watching the video, I hope आपको वीडियो अच्छे लगी होगी, informative लगी होगी, मैं जितना explanation दे सकती थी, questions के साथ, मैंने उतना आपको समझाया भी है, हर चीज के explanation भी दी है, ताकि आपको अच्छे से दिमाग में, जो हैं, अगर आपको वीडियो अच्छे लगी, तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, और अगर ऐसी और एक्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आप हमारी प्लेइलिस्ट में विजिट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको बहुत से MCQ's वीडियो मिल जाएंगे, और कमेंट सेक्षिन में मैंने जो भी क्वेशन्स पूछे हैं, उनका अंसर जरूर बताएगा, और आउट अफ टोटल 20 क्वेशन्स, आपके कितने करेक्ट हुए हैं, वो भी जरूर मेंचिन कीजिए, तो थैंक यू सो मच,